हाय friends, Jeet rangoli में मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। चलिए आज एक सुंदर सा राधा कृष्ण जी के poster rangoli बनाना सीखते हैं राउंड शेप में। तो सबसे पहले हमने 40 सेंटीमीटर त्रिज्या लेके एक सर्कल बनाए और एक फ़ोटो चूज़ किए। एक राधा कृष्ण है, कृष्ण जी ऊपर है और राधा जी नीचे देख रहे हैं उनके तरफ, दोनों एक दूसरों की तरफ। तो स्लांटिंग में आधा रेशा बनाए, मतलब दोनों सर्कल को दो साइड में भाग की कि दो दो भाग में दो फेज आना चाहिए। तो ड्रॉ करने के पहले सबसे पहले एकदम हल्का रेशा से आउटलाइन करना कि कहाँ पे कितना भाग आएंगे ड्राइंग का। इसलिए मैंने सबसे पहले एकदम हल्का हल्का आउटलाइन कर रहा हूँ कि कहाँ पे आँखें, नाक, फेस। एक बार हमें आइडिया आ गया कि हाँ इतना जगह में ये बनेगा, उसके बाद फिर फाइनल जो स्केच है वो फाइनल स्केच करेंगे, क्योंकि poster rangoli में स्केचिंग सबसे इम्पोर्टेंट होता है। स्केच जैसा बनेगा और हम उसमें कैसा फील करते हैं कलर और कैसे शेड करते हैं उसके ऊपर डिपेंड करते हैं कि हमारा रंगोली कितना अच्छा बनेगा। यदि आप चाहे तो ग्राफ की भी यूज़ कर सकते हैं। इनके माथे में जो फेटा था वो थोड़ा राउंड में नहीं आ रहा, इसलिए हम इनको थोड़ा सा बाहर की तरफ लेंगे। राउंड से बाहर गए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो भी अच्छा दिखता है। फिर एक बार फेस बन गए तो फिर बाकी एक बांसुरी बनाना है, हाथ, उंगलियां, यहाँ पर वो थोड़ा जगह बचा है तो दूसरा हाथ भी हम दिखा सकते हैं यहाँ पर। ठीक, एक साइड में दुपट्टा है, दूसरा साइड में भी दिखाएंगे इधर दुपट्टा। फिर जो राधा रानी के फेस है वो बांसुरी से लग के था, इसलिए हमने बांसुरी से लग के ही उनके नाक से स्टार्ट किया और बाकी सारे चीज़ उनके प्रोपोर्शन में बनाते गए। इनकी जो चुनरी है वो बनाना है माथे पर।
यदि आपको टाइल्स से बनाना है तो आप क्रायन कलर या ऑयल पेस्टल से यूज़ ऑयल पेस्टल से ड्रॉ कर सकते हैं, क्योंकि वो आसानी से मिट जाता है टाइल्स से। तो हमने ये आउटलाइन कर लिए स्केच। अभी इसमें कलर फिल कर दे रंगोली। ये मेरे पास सारे जो है सैंड रंगोली है और ये सादा रंगोली है। तो बैकग्राउंड में थोड़ा सा दो तीन कलर दिखने चाहिए करके हम दो तीन कलर फिल किए और फिर दोनों कलर को ब्लेंड किए। जैसे ब्लू और पर्पल को ब्लेंड करने के लिए हमने दोनों को सेम प्रोपोर्शन में छन्नी में लिया और वहाँ पर ब्लेंड किया एंड कलर को थोड़ा सा मिक्स कर दिया। नीचे थोड़ा सा डार्क और डार्क ब्राउन दिए और दोनों को मिला दिए। इनका जो फिटा है इसमें पिंक कलर है, तो फिलर के सहायता से पिंक कलर पहले फिल करेंगे। उसके बाद रेड कलर से आउटलाइन या जो शेड या इसके जो फोल्ड है वो रेड कलर से देंगे। और फेटे के ऊपर कुछ डिज़ाइन है। इनके जो पीछे कॉर्नर पे जो डिज़ाइन है, पहले हमने येलो का पट्टा बनाए, फिर रेड के वाइट से लाइन, कुछ लंबे डॉट और बाहर के तरफ ग्लू बॉटल के सहायता से सफ़ेद रंगोली से डॉट दिए। तो ये बात ध्यान रखना है कि जैसे पेंटिंग में दिख रहे हैं, फ़ोटो में दिख रहे हैं और हम रंगोली में वर्क कर रहे हैं, तो ये सारी जो डिज़ाइन है हम रंगोली में सादे में कैसा डिज़ाइन दे सकते हैं उस प्रकार से बनाना है कि फ़ोटो में जैसा है वैसा ही डिज़ाइन बनाना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि वो पेंटिंग है और हमारे हमारे पास रंगोली है तो हमारे रंगोली में भी एक लिमिट है। यदि आप सादा पोर्ट्रेट बनाना चाहते हैं तो यदि आप लेक कलर से एग्जैक्ट फ़ोटो जैसा बनाना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, मतलब सारे शेड सारे पेंटिंग जैसा भी बना सकते हैं। लेकिन यदि आपको सादा में बनाना है तो इस प्रकार के डॉट से ही डिज़ाइन देना है, क्योंकि जो लेक कलर रहता है वो एग्जैक्ट आप फ़ोटो के जैसा बना सकते हैं। उसमें समय ज़्यादा लगेगा, इसमें समय कम लगेगा। इसमें थोड़ा सा थ्री डी इफेक्ट आएगा, जैसे डॉट डॉट दे रहे हैं जो डिज़ाइन बना रहे हैं।
सिर्फ मैं यहाँ पर जो सफ़ेद डॉट के लिए ग्लू बॉटल यूज़ किया और जो येलो का डॉट है उसके लिए जो फनेल होता है या चाड़ी या नली उसका यूज़ किया। ये फनेल होता है। यहाँ पर एक रेड स्टोन, साइड में थोड़ा सा ब्लैक, यहाँ पर पिंक और रेड। ऊपर एक मोर पंख बनाना है। मोर पंख को भी थोड़ा ऊपर जाने देंगे क्योंकि फेटा जब बाहर आया तो बाकी चीज़ें भी हम थोड़ा सा उधर ऊंचा करेंगे। फेस कलर बनाने के लिए हमने सफ़ेद और स्काई ब्लू मिक्स किए और थोड़ा सा एकदम लाइट किए। फेस में कलर भरने के पहले उनके जो आउटलाइन है आईज़ और आईब्रो के वो कर लेना है और लिप का भी। उसके बाद अब हाथ से फील कर सकते या यदि कोई बारीक जाली वाला फिलर है तो उससे फिल कर सकते या छन्नी से फिल कर सकते हैं। लेकिन छन्नी से फिल करने के पहले आप हाथ से फिल कर लीजिए। इसमें थोड़ा सा रंगोली आपको कम लगेगा। अभी मैं जैसे यहाँ पर थोड़ा सा उबड़ खाबड़ दिख रहे हैं उनको फिनिशिंग करने के लिए अभी मैं छन्नी यूज़ कर रहा हूँ। अभी छन्नी से कैसे बारीक रंगोली गिरता है और जो थोड़ा बहुत गैप था वो भर दिए हूँ। अभी सबसे पहले फेस में लाइट कलर ही भरना होता है, उसके बाद उसमें थोड़ा सा वही कलर मिला के डार्क करना होता है और फिर जहाँ पे जहाँ पे थोड़ा डार्क है वहाँ पर डार्क शेड देना है। अभी इसमें और थोड़ा सा डार्क करने के लिए हम यहाँ पर थोड़ा सा ब्लैक मिलाए और जो आँखें के ऊपर का थोड़ा सा रेशा देना था वो दिए। अभी यदि चेहरे को और हाईलाइट करना है तो जो फेस कलर पहले बनाए थे उसी में थोड़ा सा वाइट मिला के थोड़ा सा हाईलाइट कर सकते हैं। अब चेहरे में थोड़ा सा लालीपन लाने के लिए जो चेहरे का कलर बनाए थे लाइट वाला उसमें हल्का सा पिंक मिक्स करना है और छन्नी के सहायता से एकदम थोड़ा सा ऊंचा करके हल्का हल्का फिल करना है तो प्रॉपरली वो वो इफेक्ट आएगा। उसके बाद लास्ट में इनका जो आइज़ है वो बनाना है ब्लैक कलर से।
जो आई बॉल है, आई बॉल के अंदर आप जो ब्राउन कलर है वो ब्राउन कलर दे सकते हैं, या उसके उसके अंदर एक सफ़ेद डॉट। लिप में पिंक कलर और रेड कलर से आउटलाइन, और बीच में जो लाइन है उसमें आप रेड में थोड़ा सा ब्लैक मिला के कत्था करके डार्क कर सकते हैं। तो ये फेस हमारा बन गया। अब इनके जो कान में कुंदन है इसमें भी थोड़ा डॉट डॉट से डिज़ाइन देंगे, क्योंकि जो ज्वेलरी इफेक्ट है ये डॉट से ही आएगा। ये दो तीन स्टेप है इसमें, दो स्टेप। इनके थोड़ा बाल दिखाए ब्लैक कलर से। अभी जैसे वो फेस को आउटलाइन नहीं करना है, इसलिए क्या कि हमने जो बैकग्राउंड है ग्रीन कलर, तो ग्रीन कलर में थोड़ा ब्लैक मिला के थोड़ा डार्क कर दिए। तो जब हम ये डार्क करेंगे तो ही फेस थोड़ा सा वो खिल के दिखेगा या फ्रेश दिखेगा। राधा रानी का भी कर लेते क्योंकि इनके फेस पे भी लाइट रहेगा, तो इसलिए जो बैकग्राउंड है ये डार्क रहना चाहिए। पहले हाथ से कर दिए, उसके बाद जो बाकी जगह था उसको थोड़ा सा मिलाने के लिए छन्नी से उनको मिला दिए। हाईलाइट करने के लिए हल्का हल्का वाइट डाल सकते तो चेहरे में थोड़ा सा हाईलाइट दिखेगा। अभी जो बाकी है एक बार फेस बन गया तो बाकी सारी चीज़ आसान लगता है। इनको जो हाथ है और जो बॉडी है इनमें भी जो इतना कलर बचा है वो कलर फिल करना है। लाइट डार्क, थोड़ा सा और लाइट करने के लिए थोड़ा सा वाइट। ये दुपट्टा है ग्रीन कलर का है। उनका जो बॉर्डर है येलो ऑरेंज से आउटलाइन की। जो बांसुरी है, बांसुरी में हल्दी कलर यूज़ किए और नीचे थोड़ा सा ब्राउन, ब्लैक से आउटलाइन करेंगे। बांसुरी को थोड़ा डिज़ाइन बनाएंगे ऊपर भी, और कुछ रेशा येलो का दे सकते हैं डिज़ाइन के लिए। अब इनका ज्वेलरी बनाएंगे वाइट और येलो से।
एक तो फ़ोटो में जैसा दिख रहा है उससे रिलेटेड बनाइए, या अपने मन से भी बना सकते हैं। या हमारे पास जो टूल है, हमारे पास जो कलर है, उससे उसके हिसाब से भी ज्वेलरी बना सकते हैं। ठीक है, ये सादा सा ज्वेलरी बनाए हमने। और ये जो हाथ है, हाथ में एक्चुअली ब्लैक कलर नहीं होना था, यहाँ पर आप जो ब्लू कलर है, डार्क ब्लू कलर यूज़ कर सकते हैं आउटलाइन के लिए। अभी जो राधा रानी है, इनके हेयर में पहले ब्लैक भर दिए। इनके फेस कलर बनाने के लिए हमने वाइट कलर लिया सबसे पहले, वाइट में थोड़ा सा पिंक मिलाए और इसमें थोड़ा सा येलो, बस तीन ही कलर मिलाए और ये एक लाइट फेस कलर बन गया। तो फेस में हमने कलर भरने के लिए सबसे पहले आउटलाइन करना है, आइज़ और आईब्रो के ब्लैक से लिप भी बना लेना है और चेहरे में जो कलर बनाए फेस कलर, वो कलर भरना है। ठीक है, अभी कलर को फिनिशिंग करने के लिए छन्नी में फिर से लेना है और उसके ऊपर फिर से छन्नी से फिल करना है, तो वो प्रॉपरली वो फिनिशिंग दिखेगा। आँखों, चेहरे में थोड़ा गुलाबी देने के लिए जो फेस कलर बनाए थे उसी में थोड़ा सा पिंक मिलाए और इस प्रकार के थोड़ा सा पिंक टच दिए। चेहरे में डार्क शेड देने के लिए जो चेहरे का कलर बनाए थे फेस कलर, उसी में थोड़ा सा रेड, रेड या ऑरेंज मिला सकते हैं या तो हल्का सा उसमें ब्लैक मिला सकते हैं। हाईलाइट करने के लिए थोड़ा सा वाइट, फिर इनका आईब्रो, आईज ब्लैक से, इनके आईज के अंदर हल्का सा ब्लू दिया मैंने और एक छोटा सा वाइट डॉट। लिप में भी पिंक और रेड, रेड के साथ थोड़ा सा ब्लैक मिला के आउटलाइन किया। इनके नाक में एक नथनी, फिर इनकी जो ज्वेलरी है वो भी वाइट और येलो से और डॉट के सहायता से बनाएंगे। फिर इनके कान में जो कुंदन है वो भी येलो और वाइट डॉट और बीच में जो स्टोन है रेड या ग्रीन, दोनों को कंबाइन करके देंगे। ठीक है, ये कुंदन बन गया। अभी जो माथे के ऊपर डिज़ाइन था वो भी हमने येलो डॉट और बीच में एक छोटा सा वाइट डॉट से डिज़ाइन बनाए गोल। इनका जो दुपट्टा है येलो कलर का है और इनके जो बॉर्डर है वो भी येलो कलर का है। एक्चुअली ये ट्रांसपेरेंट चुनरी है, इसलिए जो बैकग्राउंड में उनके बैकग्राउंड में जो कलर है वो कलर फिल करना है। जैसे हेयर का, नीचे ब्लाउज का। अभी ट्रांसपेरेंट दिखाना है। बॉर्डर को आउटलाइन किया, ट्रांसपेरेंट है तो येलो कलर का ही इनका चुनरी है, तो वही कलर से ही हल्का हल्का इस प्रकार के रेशा देना है। और इनमें जो डिज़ाइन है क्रॉस डिज़ाइन, वो डिज़ाइन बनाना है। और इनके जो क्रॉस पॉइंट है उसमें थोड़ा थोड़ा डॉट देना है और फिर से थोड़ा सा रेशा देना है। तो कैसे बैकग्राउंड का कलर भी दिख रहे हैं और ऊपर का जो इनका येलो चुनरी है वो भी दिख रहे हैं। तो ये सिंपल में एक ट्रांसपेरेंट लुक दे सकते हैं इजी तरीका से। ठीक है, जो इनका माला है इनको थोड़ा आगे बढ़ाएंगे।
तो और ये हम कंप्लीट करने जा रहे हैं। इनके चेहरे में कपाल में थोड़ा सा एक सफ़ेद रेड टीका दे देंगे। तो ये बन गया हमारे सुंदर सा एक राधा कृष्ण जी के फेस। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक बटन को दबा के लाइक कर दीजिए। यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो बहुत बहुत धन्यवाद, और नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबा लीजिए, जिससे आने वाला हर नई Creative rangoli का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। वीडियो कैसा लगा ज़रूर ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं इस प्रकार के सुंदर सुंदर रंगोली के साथ। तब तक के लिए bye bye, wish you happy Diwali.